दिल्ली पहुचने वाली आज 33 ट्रेने लेट हुई और लेट होने का सिलसला हर दिन बढ़ रहा है कोरे के साथ साथ railway क्या कुछ इसके लिए कर रहा है क्या उपाय ऐसे हो रहे है कि बात करने के लिए बात करने के लिए अधान साथ दीपक कुमार हैं CPR हो हैं उत्तर railway के सर जो ये ट्रेशनों का सिलसला लेट होने का बढ़ रहा है इसको लेकर कि क्या तयारी है क्या जो ट्रेने बहुत लेट हो जाती हैं वो कम लेट हो इसका कोई तरीका अपनाए जाता है देखिए हरसल की तरह इस बार भी पिछले तीन दिन से लगातार फॉग आ रहा है और इस फॉग के करण तीनों मोड अफ ट्रांसपोर्ट चाहे रेल हो या रोड हो या एर हो तीन अपनाते हैं जैसे जैसे फॉग आता है फॉग से आने से पहले ही बहुत से फॉग रिलेटेट जो प्रिकॉशन है हम लोग लेते हैं एंजिंज के अंदर फॉग सेफ्टी डिवाइसेज लगे हुए जिससे driver को signal की situations के बारे में उसके बारे में सित्ती के बारे में पता चलता है और night patrolling जो है वो हम लोग लगातार इसकी करते हैं इसके लावा officers रात को जो है वो foot plate कर रहे हैं stations की inspections कर रहे हैं और train के अंदर भी travel कर रहे हैं तो यह सारी चीजें हैं कमाम तरह के तरीके हैं जिसके कारण हम लोग ensure करते हैं के train में जितनी भी लेट हो रही हैं उसको कम से कम किया जा सके कोहरे के कारण दुरगटनाओं की भी आशंका बनी रहती कोहरे के कारण definitely क्योंकि visibility ब साथ मीटर के असपस थी तो उस केस में यह दुरगटना होने का भी डर रहता लेकिन train में यह situation नहीं होती यह आप रोड में यह situation हो जाती है विकास visibility नहीं है अगर आपको दूसरी गड़ी नहीं दिख रही है तो आपका एक्सिडेंट हो सकता है बट ट्रेन में ऐसी situation नहीं होती जो आने वाले समय में अगर कोहरा बढ़ता है तो ट्रेने और ज्यादा लेट होती जाएंगी क्या अनुमान है कि इन ट्रेनों को पहले ही ट्रेन के फाग आने से पहले ही हम लोग इस तरह से अनलेसिस करते हैं कि कुछ ट्रेनों की हम लोग जो है फ्रिक्वेंसी कम करते हैं कुछ ट्रेने जो जो बहुत इंपॉर्टन नहीं है जिसमें ऑकी बहुत काम होती है उनको हम कुछ ट्रेनों को कैंसल भी करते हैं ताकि जो इंपॉर्टेंट और लंबी दूरी की ट्रेने हैं, उनको कम से कम उनके उपर एफेक्ट रहें. मुझे नहीं लगता कि सोला गंटे लेट वाली ट्रेन को आज कोई है, तो नहीं. आज नहीं है, लेकिन हर साल होती है, इसलिए मात करें. नहीं, अभी वो सिचुवेशन नहीं होती है, वो पहले हुआ करती है, इसमें यात्रियों को जब आप लोग डिसाइड करते हैं, रेलवे डिसाइड करती है कि ट्रेन कैंसिल की जाएगी, तो उसके बाद सवार यात्रियों को किस तरह के से सूचना दियाती है, उनकी क्या वे लोग कुछ समय के लिए कैंसल करते हैं, अगर एक रूट के ओपर दस से बारा ट्रेन चल रही हैं, तो उसमें जो दो अनिंपोर्टन ट्रेन हैं, उनको कही बार हम लोग कैंसल कर देते हैं, ताकि बाकी ट्रेन को बहुत ज़द़ डिले ना होना पड़े, और ऐसा नहीं है क तो ट्रेन की अवेलेबिलिटी तो देखते हुए हम लोग उसको कैंसल करते हैं, या शॉर्ट टर्मिनेशन होती, शॉर्ट टर्मिनेशन ये शॉर्ट और इजिनेशन के केस में भी हम लोग ये एंशूर करते हैं कि यातरी को कम से कम असुभिदा हो और अल्टिनेटिव ट्रांसपोर्ट उसको मिल जाए रविकांत, ABP News, दिले